परम ब्रह्मा श्री रूद्र वैदिक दैत्य की पूरी कहानी प्राचेन हिंदू धर्म गरंथों में परम ब्रह्मा श्री रूद्र का स्तान अधिवित्य है वे न केवल श्रुष्टी के बिनाशक माने जाते हैं बलकी एक ऐसे देवता है जिन में श्रुष्टी के समस्त तत्वों का समावेश है लेकिन क्या आप जानते हैं कि वेदों में उनका वर्नत एक दैत्य के रूप में भी किया गया है यह कानी हमें वैदिक काल के उन अंचुए पहलूओं से परिचित कराती है जिन्हें कम ही लोग जानते है वेदों का उल्लिक वेदों में रुद्र को दैत्य या महान देवता दोनों ही रूपों में माना गया है दैत्य शब्द का वैदिक अर्थ है महान या दिव्य न की केवल नकारात्मक शक्ती वेदों में उनका उल्लेक मुख्य रूप से यजुर्वेद और रिग्वेद में मिलता है रुद्र के बारे में एक प्राची शलोक कहता है नमस्ते रुद्र मन्यवा उत्तोत इश्वे नमह यहां रुद्र को एक उग्र और प्रचंड देवता के रूप में पूजा गया है जो शुष्टी की हर स्तिती का निरधारत करते हैं रुद्र का स्वरूप रुद्र का सबसे मात्वपूर्णा रूप शिव के रूप में माना जाता है वे न केवल विनाशक है बलकी पुनार निर्मान करने वाले भी है रुद्र का या स्वरूप बताता है कि वे एक परम ब्रम्मा है जिनसे शुष्टी की उत्पत्ती होती है और आंत में वे ही उसे समाप करते हैं वेदिक साहित्य में रुद्र का जिक्र एक दैत्य के रूप में भी किया गया है लेकिन यह दैत्य बिनाशकारी नहीं बलकी पुनार निर्मान कारी है रुद्र और शिव का संबन्द रुद्र और शिव में कोई भेद नहीं है दोनों एक ही ब्रमान्डिया शक्ती के अलग-अलग पहलू है रुद्र वैदिक यूग के सबसे पुराने और पवित्र देवताओं में से एक है जो कालंतर में शिव के रूप में स्तापित हुए शिव की तरह रुद्र को भी योग, तपस्या और आध्यात्मिक्ता का प्रतिक माना जाता है रुद्र का वैदिक यग्य में स्ताद रुद्र को वैदिक यग्यों में विशेश रूप से माहत्वपूर्णा स्ताद दिया गया है रुद्र अभिशेक नामक यग्य जिसमें रुद्र की पूजा की जाती है आज भी प्रचिलित है प्राचीन वैदिक रशी इस यग्य के माध्यम से प्रकृती और सुष्टी की रक्षा के लिए रुद्र से प्रातना करते थे वेदों में रुद्र को यग्य का देउता कहा गया है जिनकी कृपा से समस्त ब्रह्मान का कल्यान होता है रुद्र का उग्र और शांत रूप रुद्र के दो रूप माने गए है उग्र और शांत उग्र रूप में वेविनाशक है जो असुरो और अधर्व का नाश करते है जबकि उनके शांत रूप में वे करुना मय है जो भक्तों पर कृपा बरसाते है और उन्हें मुक्ति का मार्ग दिखाते है यही दोरी प्रकृती उन्हें सबसे अनोखा और महत्वपूर्ण देवता बनाती है रुद्र और ब्रभांडिय शुष्टी रुद्र न केवल धर्ती के देवता है बलकि पूरे ब्रह्माण की शुष्टी और उसके संचालन में उनकी भूमी का अधिवित्य है उन्हें महादेव के रूप में पूजनियम माना गया है जो सभी देवताओं के देवता है वेदों के अनुसार शुष्टी की उत्पत्ती, संचालन और अंत तीनों ही रुद्र के आदीन होते है रुद्र के विभिन्न नाम और उनके अर्थ रुद्र के कई नाम है जो उनके विभिन्न रूपों और शक्तियों का प्रतीक है उन्हें महाकाल, त्रेंबक, शंकर और भूलेनात के नाम से भी जाना जाता है हर नाम उनके एक विशिष्टर रूप को दर्शाता है त्रेंबक यानी तीन नेत्रों वाले देवता जिनकी दृष्टी से शृष्टी का हर कोना सुरक्षित है रुद्र की भक्ती का महत्व रुद्र की भक्ती का महत्व अनन्त है वेकेवल वेदों के डैट्य या विनाशक ही नहीं बलकि परम करुनामई देवता है उनकी पूजा और यग्यों से सभी प्रकार की कठिनाईयों का समाधान मिलता है पुरानों में भी उनकी भक्ती का वर्नन व्यापक रूप से किया गया है रुद्र जो एक डैट्य के रूप में पूजे गए शिव के रूप में प्रतिष्टित हुए वेदों और पुरानों की इन कहानियों से हमें यह संदेश मिलता है कि सुरुष्टी में विनाश और निर्माद दोनों ही आवशक है और यह चक्र तब तक चलता रहेगा जब तक रुद्र का अशिर्वाद इस संसार पर बना रहेगा झाल झाल